नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke channel पर आप सबका एक बार फिर से। आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आप अपने भाग्य को कैसे बेहतर बना सकते हैं। यदि कुछ भी आप करते हैं जहां पर आपको दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है, आपके बनते काम बिगड़ जाते हैं, किसी को प्रेम करते हैं छोड़ के चले जाते हैं, कहीं से भी किसी भी प्रकार से सफलता का योग नहीं बनता है, दूरियां ही दूरियां हैं, परेशानियां हैं परेशानियां हैं, तो आज का वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। इस छोटे से वीडियो में हम आपको वो तरीका बताने वाले हैं जो आपके दुर्भाग्य को आपसे कोसों दूर रखेगा और आपके जीवन में खुशहाली लाएगा, यानी सौभाग्य होगा आपके साथ, दुर्भाग्य कोसों दूर। तो चलिए बात करते हैं क्या उपाय करना। उससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें जिससे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। और हाँ, वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। ऐसा लगता है कि आप शेयर नहीं करते हैं वीडियो को, क्योंकि ज़्यादा लोगों के पास वीडियोज़ पहुंचते नहीं हैं, और अगर लोगों के पास पहुंचेंगे नहीं तो वीडियोज़ के बनाए जाने का महत्व ही ख़त्म हो जाएगा। तो लोगों तक पहुंचाइए, अपने दोस्तों के पास पहुंचाइए, अपने ग्रुप्स में पहुंचाइए। आप लोग अलग से ग्रुप बना लीजिए जिसमें केवल यही वीडियो आप डालिए ताकि लोगों तक पहुंचे और उनके जीवन में कुछ अच्छा हो। तो चलिए अब हम बात करते हैं कैसे आपको अपने दुर्भाग्य को दूर करना है और दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा। बहुत ही सरल सा उपाय है। आपको लेने हैं राई। राई आप जानते हैं, सरसों, पीली वाली सरसों। तो राई के दाने जो होते हैं इनसे आप नज़र दोष वगैरह हो अगर किसी के ऊपर तो वो आप दूर कर सकते हैं। तो आप राई के दानों के साथ में, ये घर घर का टोटका इसलिए इसे मैं बताऊंगा नहीं, इसको सब लोग जानते ही हैं। दुर्भाग्य को कैसे भगाना है ये बताते हैं हम आपको। दुर्भाग्य को दूर करने के लिए गुरुवार के दिन राई का दान करना सबसे अच्छा और सबसे सरल उपाय होगा कि आपको थोड़ा सा राई जो है वो गुरुवार के दिन दान कर देनी चाहिए किसी को भी, जिसको भी आपको महसूस होगी इसको आवश्यकता होगी आप उसे दे दें। किसी भी गरीब को दे सकते हैं, कहीं पर भी दे सकते हैं। इससे ज़रूर आपका भाग्य चमकेगा और दुर्भाग्य दूर होगा। दूसरा कि अगर आप राई के पत्ते पा जाते हैं तो कुछ पत्ते ले आइए, संख्या कुछ महत्व नहीं रखती, कुछ पत्ते आप लेकर के आइए और इनको पानी में डाल दीजिए। अब उस पानी से जो भी व्यक्ति स्नान करेगा, जो भी व्यक्ति नहाएगा, उस व्यक्ति का दुर्भाग्य जरूर दूर हो जाएगा। ऐसा करके आप देखिए, आपको जो भी पॉजिटिव संकेत मिलेंगे वो आप हमें कमेंट में बताइए। आपके कमेंट से अन्य लोगों को भी थोड़ी सहायता मिल जाती है, वो भी देख लेते हैं, समझ जाते हैं होता है नहीं होता है। अच्छा, कुछ लोग कमेंट में पूछते हैं इस उपाय को करने से किसी को लाभ हुआ या नहीं हुआ, तो जिसको भी लाभ हुआ हो वो प्लीज़ बताया करें उन्हें, ताकि उनको भी महसूस हो सके कि जो चीज़ की गई है उसका असर हुआ।
खैर एक दो ने ऐसा किया भी है, मैंने देखा है कमेंट में, लेकिन मैं अब आपके कमेंट्स का भी वेट करता हूँ कि आप कमेंट करो, मैं देखूँ और साथ ही आपको रिप्लाई भी करूँगा जहाँ जहाँ पे भी आवश्यकता होगी। बाकी वीडियो आप ध्यान से देखा करें तो बहुत सारे प्रश्न जो आप नीचे पूछते हैं कमेंट में, उनका जवाब आपको वीडियो में मिल जाएगा। थोड़ा कॉमन सेंस का भी इस्तेमाल करिए। मेरे बताए हुए उपायों में आपको एकदम से पत्थर की लकीर खींच करके नहीं दी जाती है। हम चाहते हैं कि आप अपने आम जीवन में ही इनको आम तरीके से करने की आदत डालें। बहुत विशेष करके मत कीजिए इन चीज़ों को। बहुत विशेष करके करेंगे तो थोड़ा सा उलझा हुआ सा महसूस होगा, फिर आपके मन में बहुत सारे सवाल आएंगे, बहुत सारे संदेह पैदा होंगे, और अगर आप संदेह में पड़ गए तो फिर आप उपाय का लाभ नहीं ले पाते हैं। इसलिए संदेह में मत पड़िए, वीडियो में जैसा कहा गया बस वैसे कर डालिए, बाकी बातें दिमाग में मत लाइए, जैसे आपसे हो जाए वैसे कर लीजिए, क्योंकि सबके लिए एक प्रकार की स्थिति तो होती नहीं है। इसीलिए कुछ उपाय जिनको मैं बताता हूँ तो साथ में बता देता हूँ कि इसे जैसे बताया गया है वैसे ही करना है, क्योंकि इसमें परिवर्तन कर देंगे तब लाभ नहीं मिलेगा। तो उपाय तो जितने भी बताए जाए उनको वैसा ही करना है, लेकिन उसके आगे पीछे की जो बातें होती हैं, बाद में क्या करना है, कहाँ पे फेंकें कहाँ पे ना फेंकें, इसका क्या करें उसका क्या करें, ये कॉमन सेंस की बात है। बहुत सारे वीडियोज़ में बताई जा चुकी हैं कि आपको भोजपत्र है तो भोजपत्र को किसी पेड़ के नीचे डाल दीजिए, ज़मीन में उसको दबा दीजिए किसी पेड़ के पास, जल है तो उसको जल को आप बाहर जो है जल में डाल दीजिए, कहीं पर भी कोई भी पेड़ है तो जल के रूप में कहीं भी डाल दीजिए, कोई दिक्कत थोड़ी ना है, आप उसको कहीं पर भी डाल सकते हैं, है ना। कुछ ख़राब चीज़ें हैं तो उनको सुनसान इलाके में छोड़ना पड़ता है, तो उसको कहीं सुनसान इलाके में छोड़िए। कोई ऐसा उपाय जिसको करने के लिए आपको बाहर जाना पड़ता है, तो जब भी आप उपाय करके लौटते हैं तो ध्यान रखिए कि पीछे मुड़कर मत देखिए, पीछे से कोई बुलाता हो तो अनसुना करके वहाँ से पहले चले आइए, बाद में उससे मिलिएगा, कह दीजिएगा कि नहीं सुना था। लेकिन अगर आप वापस जाते हैं या मुड़ कर के पीछे देखते हैं तो वहाँ पर भी दुर्भाग्य आपके साथ हो जाता है। तो जो कार्य आप बाहर करके आए हैं कि आपका भाग्य लौटे आपके साथ, तो आपने फिर से दुर्भाग्य को ही शामिल कर लिया अपने साथ। तो ये चीज़ों को ध्यान में रखना है कि हम पीछे क्यों ना देखें। तो पीछे अगर आपने देखा तो दुर्भाग्य को आपने साथ ले लिया, इसलिए पीछे नहीं देखना है, क्योंकि आप किसी चीज़ को छोड़ के आ रहे हैं। पीछे देखने का मतलब है आप अभी भी उसके चक्कर में हैं, तो वो वापस आपके साथ आ जाएगा, है ना। तो जो कॉमन सेंस है, इसी कॉमन सेंस के आधार पर आपको उपाय करने चाहिए। तो मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो समझ आ गया होगा। उपाय आप करेंगे, करके देखेंगे और हमें बताएंगे कैसा रहा आपका अपना एक्सपीरियंस। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।